हाँ जी, नमस्कार, स्वागत और अभिनंदन आप सभी का। आशा उम्मीद है आप सब मस्त हैं और अपनी ही तैयारी में व्यस्त हैं। जैसा आप सबको विदित है कि कल हमने एक सेशन की शुरुआत की थी राजस्थान करंट विशेष की, जहां पर हमने जनवरी माह से संबंधित करंट पढ़ा था। आज हम चर्चा करेंगे फरवरी माह से संबंधित उन करंट से संबंधित फैक्टों का जो कि आपके एग्जाम के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आइए शुरुआत करते हैं और आज हम जिस माह से संबंधित पढ़ने वाले हैं वो है आपके फरवरी माह करंट 2024। सबसे पहला जो फैक्ट है वो स्टैटिक्स के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट है और करंट विशेष के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट है। लीजिए, आज का हमारा पहला फैक्ट है मरु महोत्सव 2024। पिछले जनवरी माह के अंदर हमने पढ़ा था ऊंट महोत्सव और ये लीजिए फरवरी माह के अंदर है आपके मरु महोत्सव। तो पहला क्वेश्चन तो आपके सामने ये है कि मरु महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है? याद रखिएगा जैसलमेर में। और मरु महोत्सव 2024 का आयोजन ऐसे भी पूछे तो भी याद रखिएगा जैसलमेर में। स्टैटिक्स प्रकार का क्वेश्चन है। करंट का क्वेश्चन ये है कि अभी हाल ही में 2024 में मरु महोत्सव का आयोजन जैसलमेर में कब किया गया? तो याद रखिएगा 22, 23 और 24 फरवरी, यानी कि ये भी ऊंट महोत्सव की तरह तीन दिवसीय था, 22, 23 और 24 फरवरी को। अच्छा, कौन सी थीम पर आधारित था? याद रखिएगा थीम है आपके back to the desert, back to the desert पर आधारित तीन दिवसीय 22, 23 और 24 फरवरी को जैसलमेर के अंदर आयोजित हुआ कौन सा? मरु महोत्सव 2024। अब कुछ इंपॉर्टेंट और फैक्ट, जैसे इसी महोत्सव के तहत मिस पोकरण का खिताब किसने जीता था? तो याद रखिएगा अंतिमा खत्री ने। इसी के तहत मिस्टर पोकरण का खिताब किसने जीता? याद रखिएगा अभिषेक छंगाणी ने। अच्छा, मिस्टर डेजर्ट का खिताब किसने जीता? याद रखिएगा श्रीकांत व्यास। और मिस मुमल का खिताब किसने जीता? याद रखिएगा पारुल विजय, जिनका संबंध बीकानेर से है। लीजिए, ये सारी बातें हो गई आपके मरु महोत्सव से संबंधित। मरु महोत्सव 2024 कहां पर आयोजित, कब आयोजित, कौन सी थीम पर आयोजित और इसके तहत miss Pokhran, mister Pokhran, mister desert और मिस मुमल का खिताब किन किन लोगों द्वारा। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा ये सारे फैक्ट। तो फरवरी माह से संबंधित पहला फैक्ट हो गया मरु महोत्सव 2024। चलिए आगे, दूसरा फैक्ट है आपके सामने, फरवरी माह के अंदर एक कार्यक्रम शुरू किया गया, एक अभियान सा शुरू किया गया था, और वो है आपके शुद्ध आहार मिलावट पर वार, यानी कि मिलावटखोरी पर अंकुश लगाने के लिए 15 फरवरी 2024 को एक अभियान शुरू किया गया जिसका नाम है शुद्ध आहार मिलावट पर वार। और इस अभियान के तहत जो भी व्यक्ति कोई शिकायत करता है, यानी शिकायत करके ये सूचना देता है कि यहाँ पर इस प्रकार से आहार में मिलावट हो रही है, तो उसको इक्यावन हजार रुपये का क्या दिया जाता है, पुरस्कार। बस ये तीन बातें ही इंपॉर्टेंट होती है कि शुद्ध आहार मिलावट पर वार, कब शुरुआत, क्यों शुरुआत, और इसके तहत जो शिकायत करता होता है, जो ये बताता है सूचना देकर कि यहाँ इस आहार में यहाँ पर इस प्रकार से मिलावट हो रही है, तो उसका नाम गुप्त रखा जाएगा और कितने इक्यावन हजार रुपये देकर पुरस्कृत किया जाएगा। ये दूसरी इंपॉर्टेंट बात। अगला एक सम्मेलन है, यानी फरवरी माह से संबंधित तीसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट, वो है लखपति दीदी सम्मेलन। यानी फरवरी माह के अंदर, यानी कि 14 फरवरी 2024 को डूंगरपुर के अंदर एक सम्मेलन का आयोजन किया गया जिसका नाम है लखपति दीदी सम्मेलन। इस सम्मेलन का उद्देश्य यही है कि आगामी तीन वर्षों आगामी तीन वर्षों तक राजस्थान के अंदर 11.27 लाख महिलाओं को लखपति बनाया जाएगा। अब कैसे बनेंगे? लखपति दीदी सम्मेलन, जिसका आयोजन 14 फरवरी 2024 को कहां किया गया? डूंगरपुर के अंदर। अच्छा, ये जो सम्मेलन है ये किसके सहयोग से हुआ? याद रखिएगा, राजीविका के सहयोग से। अच्छा, यहां से आपके लिए क्वेश्चन है, कमेंट करके बताइएगा, राजीविका का गठन कब हुआ? ब्रांड एम्बेसडर तो आप सब जानते हैं, रूमा देवी है। इसका गठन कब हुआ ये बताइए। और इस सम्मेलन के अंदर मौजूद भारत की राष्ट्रपति कौन? द्रौपदी मुर्मू, याद रखिएगा। चार बातें विशेष है। लखपति दीदी सम्मेलन का आयोजन कब हुआ? 14 फरवरी 2024 को। अच्छा, कहां हुआ? डूंगरपुर के अंदर। किसके सहयोग से हुआ? राजीविका के सहयोग से। कमेंट करके बताइएगा इसका गठन कब हुआ, यानी कि स्थापना कब हुई। और मौजूद तो याद रखिएगा भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी। ठीक है, चलिए अगला नंबर फोर फैक्ट है आपके सामने। फरवरी माह के अंदर एक फेस्टिवल का आयोजन हुआ है जिसका नाम है जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल। इससे पहले जनवरी माह के अंदर हमने देखा था RIFF, Rajasthan international film festival, और यह है जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल। और जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल का जो आयोजन है वो हुआ आपके 1 से लेकर 5 फरवरी 2024 को। कहां पर हुआ? याद रखिएगा आमेर। आमेर कहां है? जयपुर के अंदर। और इसी फेस्टिवल के तहत, जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल के तहत याद रखिएगा दैनिक भास्कर की ओर से अमीश त्रिपाठी को एक अवार्ड से सम्मानित किया गया और उस अवार्ड का नाम है श्री द्वारका प्रसाद अग्रवाल अवार्ड। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि ये अवार्ड इसी फेस्टिवल के तहत दैनिक भास्कर की ओर से दिया गया। ठीक है, तो अच्छे क्वेश्चन बन सकते हैं। जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल का आयोजन कब और कहां पर? ठीक है, चलिए नंबर पांच फैक्ट। नंबर पांच फैक्ट है आपके इंडिया स्टोन मार्ट 2024 का कौन सा संस्करण? याद रखिएगा बारहवां संस्करण। अच्छा कब? तो याद रखिएगा एक से लेकर चार फरवरी 2024 और कहां पर? तो सीतापुरा जयपुर। बस ये तीन प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। पूछ लेगा आपको कि हाल ही में इंडिया स्टोन मार्ट 2024 का कौन सा संस्करण? तो याद रखिएगा बारहवां संस्करण। अच्छा कब? एक से लेकर चार फरवरी 2024 तक। अच्छा कहां पर? तो याद रखिएगा सीतापुरा जयपुर। एक ये और ये जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल याद रखिएगा आमेर जयपुर, और इंडिया स्टोन मार्ट याद रखिएगा सीतापुरा जयपुर। ठीक है, अगला अगला फैक्ट। अब देखिए फरवरी माह के अंदर दो व्यक्तित्व बड़े चर्चा में रहे। आप अक्सर देखते हैं कि यहां से क्वेश्चन आता है। फरवरी माह के अंदर दो व्यक्तित्व कौन कौन, देखिए और क्यों क्यों चर्चा में रहे, सारी कहानी समझिए। सबसे पहला नाम तो है मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव। ये चर्चा में क्यों रहे? क्योंकि राजस्थान हाईकोर्ट के बयालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में इन्होंने शपथ ली थी कब? 6 फरवरी 2024 को। और आप सब जानते हैं कि वर्तमान राजस्थान हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है? मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव। अच्छा कौन से हैं ये? याद रखिएगा बयालीसवें। ऐसे क्वेश्चन आए थे सीईटी के एग्जाम में। तो ये 6 फरवरी 2024 डेट जरूर याद रखिएगा कि 6 फरवरी 2024 को राजस्थान के बयालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ लेने वाले हैं मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव व्यक्ति, इसीलिए चर्चा मेरी। ठीक है, यहां पर विशेष ध्यान रखिएगा कि ये जो राजस्थान हाईकोर्ट है इसकी पीठ कहां पर है? तो आप सब जानते हैं जोधपुर में। इसकी जो खंडपीठ है याद रखिएगा वो जयपुर में है। और ये जो खंडपीठ है ये कब स्थापित की गई? तो याद रखिएगा 1977 के अंदर। ठीक है, जयपुर हाईकोर्ट का जो उद्घाटन है वो हुआ था याद रखिएगा उनतीस अगस्त, उनतीस अगस्त 1949 को। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और राजस्थान हाईकोर्ट के अंदर एक ये भी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा कि न्यायाधीशों की संख्या कितनी है, न्यायाधीशों की संख्या याद रखिएगा 50, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो एक तो फरवरी माह के अंदर ये वक्तित्व चर्चा में रहे मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव, याद रखिएगा 6 फरवरी को इन्होंने शपथ ली और आप सब जानते हैं कि राजस्थान हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को जो शपथ दिलाने का कार्य है वो राज्यपाल द्वारा किया जाता है, तो इनको ये शपथ है राज्यपाल ने दिलाई। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वर्तमान राजस्थान के राज्यपाल कौन है। एक वीडियो हमारा नवीनतम पदाधिकारी और नियुक्तियों से संबंधित भी आएगा, ठीक है। अगले दूसरे कौन से वक्तित्व हैं जो फरवरी माह के अंदर चर्चा में रहे, वह है लक्ष्मण भट्ट तेलंग। देखिए लक्ष्मण भट्ट जो तेलंग है वो आपके ध्रुपद गायक हैं जयपुर के। इनकी हाल ही के अंदर यानी कि फरवरी माह के अंदर 10 फरवरी 2024 को मृत्यु हो गई। लक्ष्मण भट्ट तेलंग का संबंध किससे है? ध्रुपद गायकी से। अच्छा, कहां से है ये? जयपुर से। अच्छा, इनकी मृत्यु कब हुई? 10 फरवरी 2024। चर्चा में क्यों है? क्योंकि 26 जनवरी 2024 को लक्ष्मण भट्ट तेलंग को पद्मश्री अवार्ड देने की घोषणा हुई थी और अवार्ड लेने से पहले इनकी मृत्यु हो गई, ठीक है। हालांकि अवार्ड तो इन्हीं को मिलेगा, घोषणा हुई थी लेकिन अवार्ड लेने से पहले इनकी मृत्यु हो गई थी, इसीलिए चर्चा में। तो लक्ष्मण भट्ट तेलंग का संबंध किससे है, कौन से जिले से है, और ये याद रखिएगा पद्मश्री अवार्ड वाली बात इन्हीं को दिया गया, इंपॉर्टेंट। और ये एक मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव, तो दो व्यक्तित्व चर्चा में रहे थे फरवरी माह के अंदर। नेक्स्ट अगला देखिए युद्धाभ्यास। पिछले सेशन के अंदर भी हमने यानी कि जनवरी माह के अंदर हमने पढ़ा था सुडा तनशिक सेना द्वारा किया गया अभ्यास। यहां पर इंपॉर्टेंट देखिए फरवरी माह के अंदर वो है धर्म गार्जियन युद्धाभ्यास 2024। अच्छा, कौन सा? पांचवा। अच्छा, कब से लेकर कब तक? याद रखिएगा 25 फरवरी से लेकर 9 मार्च 2024 तक। कौन सा अभ्यास यानी कौन सा युद्धाभ्यास? याद रखिएगा धर्म गार्जियन। अच्छा, कहां पर? याद रखिएगा महाजन रेंज फील्ड बीकानेर के अंदर, और किन दो देशों के मध्य? याद रखिएगा भारत और जापान। आप अक्सर देखते हैं जब भी किसी सेना का अभ्यास यानी कि युद्धाभ्यास जब होता है राजस्थान के अंदर तो वो क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। याद रखिएगा भारत और जापान के मध्य धर्म गार्जियन युद्धाभ्यास 25 फरवरी से लेकर 9 मार्च, कहां पर? तो महाजन रेंज फील्ड बीकानेर के अंदर, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये याद रखिएगा। और जनवरी के अंदर ये था, फरवरी में ये, आगामी मार्च अप्रैल जो भी हम माह का करंट पढ़ेंगे उसमें जो भी होगा वो शामिल किया जाएगा, ठीक है। अच्छा, अगला एक अभियान सुरक्षित स्कूल और सुरक्षित राजस्थान अभियान। देखिए, वैसे इस अभियान की पहली बार जो शुरुआत है, सुरक्षित स्कूल सुरक्षित राजस्थान अभियान। सबसे पहले तो ये समझिए ये अभियान है क्या। सुरक्षित स्कूल नाम से पता चल रहा है, सुरक्षित स्कूल सुरक्षित राजस्थान अभियान जो है ये आपके स्कूली जो छात्र हैं छात्रा उनको असुरक्षित स्पर्श के बारे में शिक्षित करना, यानी कि गुड टच क्या है और बेड टच क्या है, इसके बारे में जानकारी देना। तो सुरक्षित स्कूल और सुरक्षित जो राजस्थान अभियान है इसकी पहली बार जो शुरुआत है, यानी कि जो प्रथम चरण है वो शुरू हुआ था 26 अगस्त 2023 को। दूसरा चरण शुरू हुआ था 28 अक्टूबर 2023 को और तीसरा चरण जो है वो हुआ है फरवरी माह के अंदर, यानी कि 3 फरवरी 2024 को। तो सुरक्षित स्कूल सुरक्षित राजस्थान अभियान का तीसरा चरण 3 फरवरी से, 3 फरवरी 2024, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट। वैसे भी आगामी जो शिक्षक एग्जाम होंगे उनके अंदर इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जो स्कूली विभाग से संबंधित हो, ठीक है। तो सुरक्षित स्कूल और सुरक्षित राजस्थान जो अभियान है, गुड टच बेड टच के बारे में शिक्षित करना है, जिसका तीसरा चरण 3 फरवरी 2024। क्लियर। इसी प्रकार आप कॉपी के अंदर नोट डाउन भी कर रहे होंगे ना। चलिए आगे देखिए, अब एक प्रदर्शनी का आयोजन किया गया था। कौन सी प्रदर्शनी है? आत्मनिर्भर भारत उत्सव प्रदर्शनी। और ये जो प्रदर्शनी है ये लगी थी आपके 3 से लेकर 8 फरवरी 2024 को। अच्छा, कहां पर लगी थी? कोटा के अंदर। अच्छा, कोटा में किसके सहयोग से लगी थी? याद रखिएगा, ओम बिरला जी के सहयोग से। और ये किसकी ओर से आयोजित की जाती है? केंद्रीय वस्त्र मंत्रालय की ओर से। तो याद रखिए, केंद्रीय वस्त्र मंत्रालय की ओर से 3 से लेकर 8 फरवरी 2024 को ओम बिरला जी के सहयोग से राजस्थान के कोटा जिले में आयोजित की गई थी आत्मनिर्भर भारत उत्सव प्रदर्शनी। और आप सब जानते हैं कि ओम बिरला जी जो है वो वर्तमान के अंदर लोकसभा अध्यक्ष हैं। आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये अभी तक कुल कितनी बार लोकसभा के अध्यक्ष चुने गए हैं, कुल कितनी बार, ठीक है। तो ये था आपके आत्मनिर्भर भारत उत्सव प्रदर्शनी। इससे पहले हमने पढ़ा सुरक्षित स्कूल सुरक्षित राजस्थान अभियान, धर्म गार्जियन युद्धाभ्यास, लक्ष्मण भट्ट तेलंग क्यों चर्चा में, मनिंद्र मोहन श्रीवास्तव क्यों चर्चा में, India Stone Mart, Jaipur literature festival और लखपति दीदी सम्मेलन का आयोजन, शुद्ध आहार मिलावट पर वार और उसके अलावा मरु महोत्सव 2024। ये आपके फरवरी माह करंट विशेष। अब देखिए, इसके अलावा आपके जहन में और भी बातें आ रही होगी कि सर आपने पुरस्कार नहीं करवाए जनवरी के अंदर कौन सा पुरस्कार या फरवरी माह। देखिए, पहले हम जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई, जून तक इस प्रकार के फैक्ट पढ़ेंगे। उसके बाद में एक ही साथ में एक ही वीडियो में जनवरी से लेकर जून जुलाई तक जितने पुरस्कार मिले हैं वो एक साथ में, चाहे वो किसी अन्य देश या किसी विदेश द्वारा या केंद्र सरकार द्वारा, राज्य सरकार द्वारा या फिर साहित्य के क्षेत्र में जो भी पुरस्कार मिले हैं वो एक साथ के अंदर, ठीक है। जैसे राजस्थान के अंदर अलग-अलग जिलों में किस प्रकार के अभियान या नवाचार विकसित किए गए वो एक साथ के अंदर वीडियो आएगा, ठीक है। इसलिए बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, आप तो बस मस्ती के साथ पढ़ते रहिए। और ये जितनी भी सारी क्लासें हो रही है ये आपके आगामी एक साल में जितने भी एग्जाम होंगे वहाँ तक इंपॉर्टेंट है। और ख़ास बात, करंट के साथ में स्टैटिक्स प्रकार से भी इंपॉर्टेंट होते हैं ये, ठीक है। चलिए तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। आशा उम्मीद मस्त और आप अपनी तैयारी में व्यस्त। धन्यवाद।